प्रियाग राज के गोहरी गाउं में प्रियंका गांधी वाड़वरा ने की पीड़ित दलित परिवार से मुलाकात, गुरुवार को एक ही परिवार के चार लोगों की हुई थी निर्मम हत्या, यूपी सरकार ने भी 16 लाग की मदद का किया एलान 27 नवंबर को जॉनपूर में यूपी विधान सभा चुनाव का खाका तयार करेगी भारतिय जनता पार्टी 30,000 बूत अध्यक्षों को संबोधित करेंगे रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग, मुख्य मंतरी योगी आदितनाथ, केंद्रिय मंतरी स्मिरिती रानी भी रहेंगी मौ महराजा सलिय सिंग, अर्कवंशी के पंद्रवे मूर्ती स्थापना कारक्टर में सम्मिलित होंगे दोनों नेता हर्दोई में सपानेता ने भैंस के आगे बीन बजाकर नगर पाली का परिशद हर्दोई के खिलाफ किया विरोज, कई जगाँ पर गंदगी को लेकर किया प्रदर्शन, सपानेता ने कहा नगर शेत्र में फैला डेंगू, पाली का सफाई पर नहीं दे रही ध्यान, सपाने सपीड देवी पार्टन मंदिर में आयोजिच फ्रकधांजली सभा में हुए शामिल, सैनिक कल्यान एवं होमगार मंतरी पल्टू रामसहिद जिले के तीन विधायक भी रहे मौजूद बलरामपुर चीनी मिल्की यूनिट मेंजापुर में आपके सानों के गन्ये से शुगर बनाने के बजाए एथनॉल बनाने की होगी तयारी एथनॉल की यूनिट लगने से बढ़ेगी गन्ने की डिमांड जिले के लोगों को मिलेगा रोजगार साड़े चार सो करोड की लागत से बन रहे एथनॉल प्लांट के भूमी का शिला नियास करेंगे स्क्यम योगी सपा अध्यक्षा खिलेश यादव ने टूइट कर सरकार पर साधा निशाना लिखा बीजेबी का विकास केवल विज्यापन है बिहार की वियाईपी पाती के आग्रफ से शुरू हुई जंचेतना हेलिकॉप्टर रैली का गोरकपुर में शनिवार को होगा समापन विकास चील इनसान पाती पूर्वी यूपी के गोरकपुर में फूंकेगी चुनावी बिगुल बिहार सरकार में पशुपालन और मतस्य संसाधन मंतरी मुकेश सहनी रैली को करेंगे संबोधित मंतरी अनिल राजभर ने विपक्ष पर साधा निशाना बहराईच के प्रभारी मंतरी अनिल राजभर ने संविधान दिवस के मौके पर बहराईच में होने वाले सांसत खेल इस प्रधा में की शरकत ओपी राजभर पर बिना नाम लिये साधा निशाना कहा इनके जैसे राजनेतिक शूटरों का 2022 में शूट आउट करके इने घर बठा दिया जाएगा कहा ऐसे लोगों का जंता के बीच कोई स्थान नहीं 27 नवंबर को महोबा में प्रियंका गांधी की जंसभा की तैयारी में जुटे कॉंग्रेस पदादिकारी अलब संख्यक कॉंग्रेस ने मुसलमानों को इकठा कर प्रियंका की रैली सफल बनाने को लेकर की बैठक कॉंग्रेसियों का दावा प्रियंका की रैली में जुटेगी प्रधान मंत्री मोदी की जनसभा से ज़ादा भीड शावस्ती में भाजपा के कमिश्णरी की बैठक में भाजपा प्रदेश अध्यक सौतंतर देव सिंग्ने की शिरकत मददाताओं में भरा जोश कारेकरताओं को दिया जीत का मंत्र ओवेसी पर बोला हमला कहा यूपी में आकर महौल खराब ना करें इसे हैदराबात ना बनाएं कहा अखिलेश को जिन्ना याद आने लगे हैं और ओवेसी को दंगा याद आने लगा मेरट पहुंचे केंद्रिय मंत्री धरमेंदर प्रधान ने सफारालोद गड़बंदन पर कसाता हैं कहा ये कोई नई बात नहीं इससे पहले भी 2014, 2017 और 2019 में गड़बंदन किया लेकिन जन्ता कानून का राज चाहती है कहा के जिनना की बात वही लोग कर रहे हैं जिनोंने कभी पीडी दर पीडी शासन में रहकर काम नहीं किया पूर्व मुख्य मंत्री कल्यान सिंग के नाम पर अरिकड का रामघाट रोड रामघाट कल्यान मार्क के नाम से जाना जाएगा। समविधान दिवस पर पीए मोधी ने देशवासियों को दीशुप कामना है। कहा नीश्वार्थ सेवक ना हो तो समविधान कुछ नहीं कर सकता। राहूल गांधी समेट कई नेताओं ने दीबधाई। मोधी ने अपने संबोधन में ब्रश्टाचार पर फोकस किया, कहा इससे चिंत्त होने की जरूरत है। मतलब उनको भी वो मिलता रास्ता मिल जाता है, कि प्रश्टाचार के रास्ते पर चलना बुरा नहीं है, दो-चार साल के बाद लोग स्विकार कर लेते हैं। पीएम मोधी ने कहा कि भारत एक ऐसे संकट की तरफ बढ़ रहा है, जो सम्विधान के समर्पित लोगों के लिए चिंता का विशह है, और वो है पारिवारिक पार्टियां। सम्विधान दिवस कारिक्रम में सीएम योगी का संबोधन। योगी ने कहा सम्विधान के कारण सबको समान मताधिकार मिले। सम्विधान में हर नागरिक के लिए उच्च कर्तव्य बनाए गए हैं। लखनाओ में स्वदंद्र देव सिंग ने की प्रस कॉन्फरेंस विपक्ष पर निशाना साथते हुए कहा कि सपा वस्पा के शासनकाल में प्रदेश में गुंडा राज कायम रहा, सीएम योगी के नितित्व में प्रदेश में कानून का राज कायम हुआ। लखनाओ में संविधान बचाओ महा पंचायत में बोले अखिलेश यादव कहा आपका हक और सम्मान समाजवादी पार्टी दिलाएगी। लखनाओ एरपोर्ट को लेकर अखिलेश का सरकार पर निशाना कहा पहले ये सरकार का था, अब बेश दिया। बीजेटी को जो दिखाई दे जाएगा वो सब बिख देंगे। ये बीजेटी के और बाबा मुख्यमंतरी कमाल के हैं, जो इन्हें दिखाई दे जाएगा वो सब दिख जाएगा। अखिलेश आदव ने महापंचायत को संबोधित करते वे कहा, जाती और धर्म का भेद बाबा साहब ने मिटाया, कहा लोगतंतर में जो दुख देता है, जनता उसका सफाय कर देती है। बस्पा सुप्रीमो मायवती का सरकार पर निशाना कहा, दलित वर्ग के लोगों को सपाभाचपा से साफधान रहना चाहिए। सरकारों की तरफ से संबिधान की नहीं की जा सकती अनुपालना। मायवती ने कहा कि आज किसान अंदोलन का एक साल हो गया है, सम्विधान दिवस कारिक्रम में बस्पा हिस्सा नहीं लेगी। यह उचित कदम है, जो बहुत पहले ले लेना चाहिए था। मायवती ने भाजबाप निशाना साते हुए कहा कि लोगों को उन से सतर्ख रहना चाहिए। बांदा के चर्चित अमन हत्या कांड को लेकर अंचन पर बैठे अमन के माता पिता से मिले कॉंग्रेस नेता नसीमुदीन सिद्धी की। अमन की पोस्ट मौटम रिपोर्ट पर उठाए सवाल कहा अमन को नियाय दिलाने के लिए परिवार के साथ खड़े रहेंगे। शनीवार को महोबा आरही प्रियंका गांधी के संग्यान में लाएंगे मामला। संविधान दिवस के मौके पर कॉंग्रेस की 15 दिन के सदस्यता महा अभ्यान की शुरवात। कॉंग्रेस ने 15 दिन में एक करूर नए सदस्य बनाये जाने का लक्ष रखा है। भुपेश भगेल करेंगे सदस्य अभ्यान की शुरवात। प्रियंका गांधी दलित बस्ती में जाकर कर सकती है अभ्यान की शुरवात। गाउं बस्तियों वाडों में भी चर्चा करेंगी कॉंग्रेस। RSS प्रमुक मोहन भागवत ने एक बार फिर से बटवारे का मुद्दा उठाया। राश्य स्वें सेवक संग के सरसंग चालक मोहन भागवत ने कहा कि देश का विभाजन कभी ना मितने वाली वेदना है। ये न मितने वाली वेदना है। उसका निरास तभी होगा जब ये विभाजन निरस्त होगा। सल्च दौरे पर रहे सीम पुषकर सिंग धामी 63 करोड रुपे की ओजनाओं का शलान्यास और लोकारपन किया। मुख्य मंत्री बोले राज्ये के विकास के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही सरकार। ABP गंगा पर पूर्ब सीम हरी श्रावत का प्रदेश सरकार पर बड़ा प्रहार, हर्दा बोले भाजपा सरकार से आम आदमी तरस्ट, 2022 में कॉंग्रेस के सरकार बनने का किया दावा। किसान आंदोलन का आज एक साल हुआ पूरा दिल्ली एंसियार बॉर्डर पर फिर जुटने लगे किसान, दिल्ली पुलिस अलर्ट, गाजिपुर बॉर्डर पर फिर लगाई गई बैरिकेडिंग, सैयुक्त किसान मोचा ने किया किसानों का आववान। सरकार के तीनों क्रिशी कानून वापस लेने के बाद भी आंदोलन जारी, 26 नवंबर 2020 को क्रिशी कानूनों की खिलाब शुरू हुआ था आंदोलन, 6 सूत्रे मांगों को लेकर किसान आंदोलन जारी, MSP की मांग को लेकर किसान आंदोलन पार्टनू शुरू किसान आंदोलन के आज एक साल पूरे क्रिशी कानून रद्धोने के बाद भी घर जाने को तयार नहीं किसान तीनों क्रिशी कानूनों को सदन में रद्ध करने की मांग किसान आंदोलन के एक साल पूरे होने के बाद किसान नेता राकेश्ट कैत ने एवीपी गंगा से खास बातचीत के दोरान कहा अब सरकार को सोचना है कि मस्पी पर गैरेंटी कानून लाईगी या नहीं उनका अंदोलन लगातार जारी रहेगा समभिधान दिवसाज संसत भवन के सेंट्रल हॉल में कारिक्रम का योजन कुशी नगर इंटरनाशनल एरपोर्ट से आज से उड़ान शुरू दोपहर बात दिल्ली के लिए पहली उड़ान भरेगा स्पाइस जेट का प्लेन कोलकाता और मुंबाई के लिए भी जल्द मिलेंगी फ्लाइट राइबरेली में दबंग महिला ने दूसरी महिला को जम कर पीटा जमीन विवात को लेकर महिला ने ही महिला को पीटा खेट पर हुई मारपीट का विडियो वारल मिल एरिया थाना शेत्र के राही का गाउं का मामला मुरादबाद में किसान क्रेडिट कार्ट से लिया गया पैसा वापस ना दे पाने वाले बकायदार किसान को तहसील के संग्रे स्टाफ ने घर से उठाया तहसील परिसर में जम कर की पिटाई पिटाई का विडियो वारल करनौज में बीच सडक में पुलिस कर्मियों के सामने जम कर मारपीट होने का विडियो सूशल मीजा पर वारल विवास अमारों में शामिल होने आए फरुखाबाद के विधायक के भाई और पूर्व ब्लॉक प्रमुक के समर्थकों के बीच गाड़ी खड़ी करने को लेकर हुआ था विवाद पिछले 24 घंटे में कोविट संक्रमितों के 10,549 नए मामले सामने आए वाईरस ने 488 लोगों की जान ली आक्टिव मामलों की संक्या हुई 1,10,133 वाईरस से संक्रमित होकर अब तक कुल 3,49,47,830 लोग हो चुके हैं थी जबकि मरने वालों की संक्या 4,67,468 हुई पिछले 24 घंटे में 83,88,824 लोगों काठी का करण किया गया नए आक्टों के बाद देश में अब तक कुल 120,27,3,669 वाक्सिनेशन हो चुके हैं कौशांबी में छत के बरामदे में सो रहे एक यूबक की उसके ही रिष्टेदार ने इंट से सर कुचल कर की हत्या आरोपी ने बीच पजाफ करने आए माता पिता के सर पर भी इंट से किये बाद परार आरोपी को पुलिस ने किया अरिष्ट शामली के गाउं भैसवाल में हॉस्पिटल से अपने घर लोट रहे व्यक्ति का अपरहंट घटना के बाद अपरहंट करने वालों ने पीडित के फोन से घर फोन किया और पचास लाग की रंगदारी मांगी पुलिस मामले की जाच में जुटी जालौन में पती ने पहले तो अपनी पत्नी की गला दबा कर हत्या कर दी उसके बाद खुद फासी लगा कर आत्म हत्या कर ली घटना की सूचना पर मौके पर पहुँची पुलिस ने दोनों के शफ को पोस्मॉटम के लिए भेजा गोंडा के पंडित पुर्वा गाउं में बीते दो दिनों पहले आठ साल की मासूम की हत्या का पुलिस अधिक्षक ने प्रेस कॉन्फरेंस कर पूरी घटना का खुलासा करते हुए अम्रिता के चचेरे भाई को गिरफतार किया लखनव में युवक का शव एक सेप्टिक टैंक से मिला रजनीश की पहले बड़ी ही बेरहमी से हत्या की गई और उसके बाद शव को सेप्टिक टैंक में फेका गया मितक के भाई ने मामले में क्यूपती सहित उसके पिता चाचा और भाई पर हत्या का आरोप लगाया देहरादूर में संविधान दिवस पर उत्राखन विधानसबा में आयूजित कारिकरम, मुख्यमंत्री पुशकर सिंग्धामी और विधानसबा अध्यक्ष प्रेम चंदकरवाल कारिकरम में रहे मौजू कुशिनगर इंटरनेशनल एरपोर्ट पर पहुंची पहली फ्लाइट, आई जी आई एरपोर्ट दिल्ली से, कुशिनगर एरपोर्ट पहुंचे यात्री, वाटर कैनन सेल्यूट से हुआव यात्रियों का स्वागत चुनाब आयो के निर्देश पर खटीमा ब्लॉक सभागार में SDM और तहसीलदार ने बियलो के सुपरवाइजर को निर्वाचन नामावली में नाम जोड़े जाने और हटाये जाने की ट्रेनिंग दी उत्राखन बीज़बी के प्रदेश प्रभारी दुशंत कुमार गौतम ने आम आदमी पाथी के मुफ्त तीर थियात्रा योजना की घोशना को जूट का पुलिंदा बताया उन्होंने आरूफ लगाय कि आप पाथी के नेताओं ने हरद्वार को बदनाम किया था और अब उसी पाथी के लोग हरद्वार से अपनी योजना की गारंटी के कार्ड बांट रहे हैं पौडी में गुलदार ने आवासे भवनों और आसपास में उगी जाडियों को बनाया आशियाना नगरपालिका के ईयों ने किया एक टीम का गठन और जाश शुरुकी बागेश्वर के राजकी एंटर कॉलेज बद्या कोट में चार दिवसिय विज्ञान उत्सव का रहशाला का यूजन उत्राखन के शिक्षा जगत में ये पहला अभिनाव प्रयोग किया गया जिसमें बद्या कोट सोराग उच प्रात्मिक विद्याले तीक धूर किलपारा आदी स्कूलों के बच्चों समेथ शिक्षकों ने भाग लिया कैबिनेट मंत्री हरक सिंगरावत की बहू अनुकृती गुसाई के लैंस टाउं शेत्र में टिकेट की दावेदारी के समर्थन में आये पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेन सिंगरावत कहा उर्जावान और लोगों की सेवा करने वाली अनुकृती को मिले टिकेट देरादून में रोडवेस करमचारियों के लिए अच्छी खबर रोडवेस करमचारियों का बढ़ाया गया महेंगाई भत्ता रोडवेस करमचारियों को 11 पीजदी डिये का लाब देने ग्यादेश तकरीबन 3000 नियमित करमचारियों को मिलेगा भत्ते काला जहरदून में कॉंग्रिस में टिकेट को लेकर मंत्रन तेज दाविदार नेताओं के नाम के पैनल अभूं के तैब अब राज जिस तरिय चुनाव कमिटी नेताओं के नाम के तैब करेगा अलमोडा के जागेश्वर विधानसवा में चुनावी डैली में पहुंचे पूर्व मुख्यमंत्री हरी श्रावत कहा कि प्रदेश में आम जनता के रूचान से कॉंग्रिस विधानसवा चुनाव में अपना पर्चम लहराने वाली है 2022 को लेकर भाजपा ने तेज की चुनावी तैयारी उत्राखंड के दू दिवस्ते दौरे पर चुनाफ रभारी प्रलाज जूशी समेत कई तिक शामिल दौरे के दूसरे दिन कई शेद्रों का दौरा कर टटोलेंगे नब्स देवस्तानम बोट पर फैसला लेने के लिए सरकार के पास 3 नवंबर तक का समय एक दिसंबर से तीर्थ पुरोहित शुरू करेंगे बड़ा अंदोलन 27 नवंबर को तीर्थ पुरोहित मनाएंगे काला दिवस उत्राखन के भारतिय वन अनुसंधान केंद्र में एक बार फिर कोरोना वाइरस के कई मामले सामने आए यहां 11 आई-फेस ओफिसर कोरोना पॉजिटिव पाए गए बल्या के सुर्मनपूर रेल्वे स्टेशन पर रेल लाइन पार करने की कोशिश में एक महिला माल गाड़ी के नीचे आ गई महिला के उपर से ट्रेन गुजर गई मगर महिला की जान बाल-बाल बची पश्चिम में भाजपा के सार थी ब्रज भूमी के संग्राम के महरत थी कानपूर शेत्र के कमलकार अवद के सबसे बड़े रन नीटी कार जो काशी में लगाएंगे नई आपार जिस पर कोरकपूर शेत्र का दारो मतार यूपी की विजय व्यूह रचने वाले भाजपा के छे योद्धा सेना पर शनिवार रात साथे नौ बचे रवी बार दो पहें देर बचे पता है लाइफ की मैच में कॉंपेटिशन नहीं कमपेटिबिलिटी देखे जाती है तो भारत मैटरमोनी अप डाउनलोड करो और ढूंडो अपना कमपेटिबल लेग अखिलेश यादव आजमगर पहुँचे अपने संसेदिये शेत्र में एक महिने में दूसरी बार पहुँचे अखिलेश यादव नीजी प्रोग्राम में शामिल होने पहुँचे शुकरवार को सोने चांदी के दाम में फिर आया उचाल 306 अंको की बढ़त के साथ 47,993 रुपे प्रती 10 ग्राम पर पहुँचा 24 केरेट सोने का भाव महीं चांदी भी 152 रुपे हुई महंगी 63,460 रुपे प्रती क्लो ग्राम पर पहुँचे चांदी के दाम झाल पर झाल चांदी के दाम कर दो क्या आदी महीं चांदी के दाम